A very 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 good evening everyone. Good evening, good evening. चलिए करते हैं स्टार्ट। तो भाई आज हम लोग जो है बहुत सारे इंटरेस्टिंग चीजों पर डिस्कस करेंगे, काफी कुछ अच्छा पढ़ेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग चीजें आज हम लर्न करने वाले हैं। A very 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 good evening to all the energetic people. I hope you must be doing well. So करते हैं शुरू सेशन को बिना टाइम वेस्ट किए हुए। सभी को सभी को सभी को नमस्कार मेरा। मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Persona Institute for English पर। और आज आपके लिए लेकर आया हूं रीडिंग कंटेंट बहुत ही शानदार। जो लोग नए जुड़े हैं फटाफट फटाफट जल्दी से लाइक कर दो और वीडियो को शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है जुड़ जाएं। और आज का जो सेशन जो कि संडे स्पेशल क्लास 30 मिनट्स का लगा है हमारा, इसको हम सफल बनाएं। दोस्तों आज के सेशन में हम लोग रीडिंग पर वर्क करेंगे। मैं आपको कुछ रीडिंग के टिप्स दूंगा, कुछ बहुत ही ऑथेंटिक कंटेंट आपको आपके साथ शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे रीडिंग की मदद से आप अपनी स्पोकन इंग्लिश को इंप्रूव करेंगे। Trust me, this session is going to be great. इसलिए पूरा एंड तक बने रहे आप लोग सभी और कोशिश रहे आप लोगों की कि आप ज्यादा से ज्यादा अच्छा सीखें, अपना बेस्ट दें और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कुछ नया सीखें, क्योंकि मेरा हमेशा पर्पस रहता, पर्पस रहता है, उद्देश्य रहता है कि मैं अपने स्टूडेंट्स को कुछ नया दे पाऊं, कुछ अच्छा दे पाऊं। तो भाई आज आप लोगों के लिए स्पेशली लाया हूं मैं रीडिंग, और रीडिंग के लिए आपके लिए लाया हूं मैं कुछ स्टोरीज। और यहां पर आप देख सकते हैं डिस्प्ले पर ये कुछ स्टोरीज हैं, लेकिन अभी लाइक कम आए हैं। मैं चाहता हूं जल्दी से 100 प्लस लाइक क्रॉस करें हम लोग। 1 2 3, क्या बात है। Thank you so much for your love and support guys. Now you can see ये स्टोरीज हैं आप लोगों की। सबसे पहली स्टोरी है आपकी अ डिसऑनेस्ट मिल्कमैन। आज टोटल रीडिंग करवाने वाला हूं भाई, और रीडिंग की हेल्प से आपको कैसे आप अपनी स्पोकन इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे आप ज्यादा से ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं, उन्हीं चीजों पर आज हम डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही ऑथेंटिक और इंटरेस्टिंग आज का सेशन होने वाला है। तो मैं चाहूंगा पूरे एंड तक आप लोग बने रहें और सारे सेशंस को केयरफुली लर्न करें, अच्छे से सीखें। चलिए, गुड वाला इवनिंग, गुड वाला इवनिंग, गुड वाला evening to all. A very, very, very good evening, everyone. I hope you all must be doing well. चलिए, सो करते हैं start. Everybody on the board, you can see भाई ब्लर नहीं है वो, एक्चुअल में आप अपने कैमरे की क्वालिटी को बढ़ाइए थोड़ा सा, है ना। वो कैमरे की क्वालिटी आप लोगों की कम है, that is why आपको थोड़ा सा ब्लर दिखेगा ये, बट वो ब्लर नहीं है एक्चुअल में। मैं उसको आप कहे तो थोड़ा सा जूम कर दूंगा, ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं जूम कर दूंगा थोड़ा सा तो आपको और भी क्लियर अच्छे से दिखाई देगा, है ना। चलिए मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूं साइज को, ताकि आप लोगों को पढ़ने में दिक्कत नहीं हो। You can see on the board the title of the story, A Dishonest Milkman. This is the title of the story, everyone, that we are going to read today, and this story is going to be very interesting. Now, uh, let me tell you first, we should understand what dishonest is all about actually. So dishonest actual में ये जो है honest से बना है। Honest जो होता है स्टूडेंट एक एडजेक्टिव होता है, इसके आगे हमने एक प्रीफिक्स ऐड कर दिया है। प्रीफिक्स जिसे हिंदी में कहते हैं उपसर्ग, है ना। प्रीफिक्स ऐड करने से ये जो वर्ड है डिसऑनेस्ट हो गया है, जिसका मतलब है बेईमान, है ना। ऑनेस्ट का अपोजिट हो गया डिसऑनेस्ट, एंटोनिम्स हो गया हम लोग कह सकते हैं हमारी भाषा में। अब इस स्टोरी को हम लोग पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं। ये टाइटल है स्टोरी का। You must know what is title. Title is the story, you know, title is the thing that represent any story. Title वो चीज होता है जो किसी स्टोरी को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको जो स्टोरी आज मैं पढ़ाने वाला हूं उसका जो टाइटल है अ डिसऑनेस्ट मिल्कमैन है, जो कि पूरी स्टोरी पर अराउंड, जो कह सकते हैं कि पूरी स्टोरी इसी के अराउंड घूमेंगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी स्पोकन इंग्लिश को रीडिंग के हेल्प से इंप्रूव कर सकते हैं। This is very much important everyone कि आप अपनी रीडिंग के हेल्प से अपनी स्पोकन इंग्लिश को कैसे इंप्रूव करें। क्योंकि मैंने देखा अक्सर स्टूडेंट्स होता क्या है भाई कि ये you know, uh, कुछ स्टूडेंट ऐसा करते हैं कि लाइक, uh, पढ़ लिया, समझ लिया, बट उस चीज को एक्सप्रेस नहीं कर पाते, उस चीज को समझा नहीं पाते, और इसी वजह से वो फेल हो जाते, इसी वजह से वो उस चीज को अच्छे से रख नहीं पाते। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग रीडिंग की हेल्प से अगर अपनी स्पोकन इंग्लिश को इंप्रूव करना चाहते हैं तो आप सबसे पहले ये चीज को सीखें कि रीडिंग कैसे वर्क करती है। अब देखिए यहां पर आपका लिखा हुआ है, आप देखेंगे सबसे पहले a milkman became very wealthy. एक दूध वाला जो है भाई बहुत ज्यादा क्या बन गया, वेल्दी बन गया, है ना। अब इस स्टोरी के अंदर आप इस फर्स्ट सेंटेंस को अगर देखें तो ये जो सेंटेंस है अ मिल्कमैन जो कि आपका सब्जेक्ट है, बिकेम जो है ये V2 है, V2 verb की सेकंड फॉर्म है ना, became very wealthy, wealthy it's an adjective, ये आपका है क्या है, एक एडजेक्टिव है, right. So a milkman became very wealthy through, through यहां पर आपकी एक प्रीपोजिशन है जिसका मतलब निकल रहा है से, right. So a milkman became very wealthy through, आगे मैं आपको दिखाता हूं डिसऑनेस्ट मींस। अब भाई ये जो डिसऑनेस्ट मींस है इसका मतलब है बेईमानी के तरीके से। सो लाइन फर्स्ट जो हमने पढ़ी वो पढ़ी कि a milkman became very wealthy through dishonest means, right. आगे है he had to cross a river daily, रोज उसको एक नदी को क्या करना पड़ता था, क्रॉस करना पड़ता था, right, to reach the city.
To reach the city where his customer lived. रोज उसको एक नदी को पार करना पड़ता था to reach the city where his customer lived, जहां उसके कस्टमर रहते थे। अब इसको मैं थोड़ा सा मिनिमाइज करके छोटा करके आपको अच्छे से बताता हूं, क्योंकि आप में से कुछ स्टूडेंट्स को अभी देखने की प्रॉब्लम आ रही है, तो आप थोड़ी सी क्वालिटी अपने कैमरे की बढ़ाएं यार, क्योंकि यहां से तो फुल एचडी में वो जा रहा है, लेकिन आप लोग जो है उसको 144 पर देख रहे होंगे, उसको 360 में देखें आप या 480 में देखें। 480 में शायद आपको काफी अच्छा, अ, जो है क्वालिटी मिलेगी। तो मैं इंसिस्ट करूंगा 480 में देखें, थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा ले, आपका डेटा ज्यादा लगेगा बट आपको कंटेंट समझ में अच्छे से आएगा, है ना। क्योंकि मैं यहां पर अगर उसको ज्यादा जूम करूंगा ना तो बार-बार मुझे स्लाइड को यूं यूं बार-बार करना पड़ेगा, it will waste our time, you know. So insist कि आप थोड़ा सा अपना जो है कैमरे की क्वालिटी को बढ़ा ले, 480 कर ले, 480 पिक्सल जो है बेस्ट रहेगा आपके लिए। So a milkman became very wealthy through dishonest means he had to cross a river daily to reach the city. अब ये कॉन्सेप्ट क्या है भाई, थोड़ा समझेंगे आप लोग। ये देखो कि he had to cross a river daily to reach the city where his customer lived, जहां उसके कौन रहते थे, कस्टमर रहते थे भाई। अगर आपको, अगर आपको चाहते हैं कि रीडिंग की हेल्प से हम स्पोकन इंग्लिश को रहे, तो जो कंटेंट बताने वाला हूं उसको केयरफुली सुनना, और इस स्टोरी के अंदर आपको जो भी कंटेंट मिलेगा मैक्सिमम सेंटेंस आपको सिंपल पास्ट टेंस पर बेस्ड मिलेंगे भाई, मैक्सिमम सेंटेंस। आज का सेशन पूरा रीडिंग पर बेस्ड होने वाला है, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इसलिए मैं कहूंगा कि भाई थोड़ा सा समझिए आप लोग कि क्या पढ़ाने वाला हूं मैं। मैं बता रहा हूं कि कैसे रीडिंग की हेल्प से आप अपनी स्पोकन इंग्लिश को इंप्रूव कर सकते हैं। अगर आपकी रीडिंग वीक है, I would say you need to work on your reading, because your reading will make you good English speaker. आप कहेंगे सर कैसे रीडिंग बना देगी इंग्लिश स्पीकर? अरे भाई यही तो कमाल है। आपको नहीं पता, जब आप कोई कंटेंट रीड करते हैं तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपका ब्रेन जो होता है उसमें नए-नए वर्ड्स को सीखता है, नए-नए वर्ड्स को समझता है। कभी-कभी आपने देखा होगा ना सर ये वर्ड ऐसा नहीं सुना, ऐसा सुना है हमने, तो ये सुना क्या है एक्चुअल में, इसका मतलब है आपने पढ़ा है, ऐसे ऐसा पढ़ा है, ऐसा नहीं पढ़ा है। इसलिए मैं कहूंगा आप लोगों को सभी को कि आप लोग जो है प्लीज रीडिंग पर अच्छे से अच्छा फोकस करें, रीडिंग को अपना अच्छे से अच्छा सॉलिड करें, क्योंकि रीडिंग बहुत ज्यादा हेल्प करती है हमारी स्पोकन इंग्लिश को इंप्रूव करने में। So a milkman became very wealthy through dishonest means. He had to cross a river daily to reach the city where his customer lived. देखो कस्टमर लिव्ड, जहां उसके कस्टमर रहते थे। अच्छा, had to, he had to, had to सबने पढ़ा है, हैड टू का मतलब होता है पढ़ता था। तो he had to cross a river daily, रोज उसको एक नदी को पार करना पड़ता था। टू रीच द सिटी, शहर पहुंचने के लिए, वेयर his customer lived, जहां उसके कस्टमर रहते थे। ही मिक्स्ड, अब देखो भाई मिक्स्ड आया, मिक्स्ड मतलब कौन सी वो आपकी form, second form, V two लगाया हम लोगों ने। He mixed the water of the river generously with the milk that he sold for a good profit. अब वो क्या करता था भाई, he mixed the water of the river, मतलब वो नदी का पानी क्या कर देता था, मिक्स्ड कर देता था, मिला देता था, ठीक है, जेनरसली आसानी से सुविधा के साथ, विद the मिल्क मिल्क के साथ that is sold जिसे वो बेचता था फॉर अ गुड प्रॉफिट अच्छे लाभ पर, जिसे वो अच्छे लाभ पर बेचता था। Let me tell you story अभी पढ़ाने के बाद मैं आप लोगों को स्क्रीनशॉट इस स्टोरी का जो है आपके टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दूँगा। तो आप क्या करना, टेलीग्राम ग्रुप से उसकी फोटो ले लेना और एक बार और अगेन इस सेशन को फिर से देख लेना, तो आप लोगों को ये स्टोरी टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगी। ओके, तो आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। टेलीग्राम ग्रुप से तो आप लोग सभी जुड़े ही होंगे, नहीं जुड़े हैं तो अभी टेलीग्राम पर सर्च करना Persona Institute for English, जिसमें करीब तीस हजार से ज्यादा स्टूडेंट्स जो है जुड़े हुए हैं। और मैं इंसिस्ट करूँगा कि बिल्कुल आप उस ग्रुप से जुड़ जाएँ ताकि आपको सारी चीजें जो है अच्छे से समझ में आए और जो भी स्टडी मटेरियल हम लोग उसमें अवेलेबल हमने करवाया है, जो स्टूडेंट्स को दिया है, उसका फायदा उठा पाए ज्यादा से ज्यादा। चलिए भाई, तो one day he went around. अब भाई हुआ क्या, एक दिन वो गया, अराउंड का मतलब हो रहा है भैया four, for collecting the dues. एक दिन वो गया ड्यूज कलेक्ट करने के लिए, in order to celebrate the wedding of his son, अपने बेटे की शादी करने के लिए, है ना। To celebrate, in order to celebrate the wedding of his son, he went to city to purchase, uh, to collect the remaining amount. You know, uh, you know that कि दूध वाला जो होता है कि भाई एक दिन सारा अमाउंट नहीं लेता है, वो ड्यूज जो है वो कलेक्ट करने के लिए गया एक दिन वो, है ना। And with the large amount thus collected, और इस तरीके से उसको बहुत बड़ी रकम प्राप्त हुई। He purchased plenty of rich clothes. He purchased, purchased भी कौन सा टेंस हो गया भाई, सिंपल पास्ट टेंस हो गया। ये देखो, he purchased plenty of rich cloth and glittering gold ornaments. और क्या खरीदे उसने, चमकदार सोने के गहने खरीदे और काफी सारे नए कपड़े खरीदे उसने, है ना, उस अमाउंट से जो उसने कलेक्ट किया। अभी आप स्टोरी को ऊपरी तौर पर पढ़ रहे हैं, अभी मैं इसको बोलकर बताऊँगा अपने शब्दों में और फिर आप खुद अपने शब्दों में इसको बोलने की कोशिश करेंगे। मैं आपको ट्रिक बताऊँगा, वो ट्रिक क्या रहेगी जो आपकी हेल्प करेगी स्टोरी को बोलने में। इसके बाद में but while crossing the river, लेकिन नदी को पार करते वक्त the boat capsized, boat क्या हो गई भाई, कैप्साइज्ड हो गई, बोट पलट गई। And all his costly purchases were swallowed by the river, और उसकी सारी महँगी खरीदारी जो थी नदी के द्वारा निगल ली गई, मतलब उसकी सारी महँगी खरीदारी जो है नदी में समा गई, नदी में चली गई भाई। अब क्या होता है, द मिल्क वेंडर, वेंडर का मतलब होता है व्यापारी, ठीक है, मर्चेंट भी कहते हैं इसको हम लोग। The milk vendor was speechless with grief, दूध वाला जो है दुख के मारे स्पीचलेस हो गया। And at that time he heard a voice that came from river, उसने उसी समय एक आवाज सुनी जो नदी से आई। नदी से क्या आवाज आई, do not weep, रो मत, what you have. अरे वीरेंद्र सर, ये स्टोरीज जो है टेलीग्राम ग्रुप में सेंड कर दीजिए और साथ में टेलीग्राम ग्रुप में इसका लिंक शेयर कर दीजिए। स्टोरीज शेयर करना है, डिसऑनेस्ट मिल्कमैन और इसके नीचे की grey goose and gander, this two stories we have to share in Telegram group, है ना। हाँ वो कर दीजिए आप, ये बुक से लेकर उसको उसमें शेयर कर दीजिए ताकि स्टूडेंट्स जो है वो उससे फायदा ले पाए ज्यादा से ज्यादा। चलिए देखिए प्लीज, तो भाई आपको स्टोरीज जो है बुक में मिल जाएँगी। ओके, आप बिल्कुल जो है टेलीग्राम ग्रुप से जो नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम ग्रुप में सर्च कर लीजिएगा Persona Institute for English, उसमें आपको ये स्टोरी जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये मिल जाएँगी, तो आपकी काफी ज्यादा अप टू the mark बहुत ज्यादा हेल्प हो जाएँगी। Okay, take another book because much is written in that.
Yeah. Now so guys you can see वो नदी से क्या आवाज आई, don't weep, रो मत, what you have lost, जो तुमने खोया, is only the illicit gains. Now भाई ये वर्ड थोड़ा समझने वाला है। इलिसिट मतलब होता है illegal, something which is not legal is called illegal. You earn through cheating your customers, जो आपने कमाया अपने कस्टमर्स को चीट करके। So moral of the story, honesty is the best policy. So everyone, we have read this beautiful story in our own words, we have read it, and, uh, actually not in our own words, I would say we have read it in our own way. Now we are going to speak this story in our own way. अब अपने तरीके से इस स्टोरी को हम लोग बोलने जा रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग किसी भी स्टोरी को पहले तो बोलना चाह रहे हो ना, तो एक चीज तो सबसे पहले दिमाग में क्लिक कर लें कि कोई भी स्टोरी को अगर हमको बोलना है ना, तो दो चीजें दिमाग में फिट कर लें आप। पहली कौन सी फिट करना है आपको, कि कोई भी स्टोरी जिसको आप बोलने जा रहे हैं उस स्टोरी के अंदर जो भी कंटेंट आएगा या जो भी आप बोलेंगे उस स्टोरी के अंदर, वो सारा का सारा कंटेंट जो है subject V two plus object इस स्ट्रक्चर में होगा। मतलब most of the sentence you will find from simple past tense. This is the first thing that you should know if you are going to speak any story, if you are going to do storytelling, if you are going to do anything, you know, so you first know one thing कि आपको उसमें subject V2 plus object को यूज करना है। अब आप स्टोरी का टाइटल दे दें, आपने स्टोरी का टाइटल दिया a dishonest. Let me tell you, story के जो फर्स्ट लेटर होते हैं, है ना, वो कैपिटल होते हैं, इसलिए आप डी को कैपिटल करें। अ डिसऑनेस्ट मिल्कमैन, मिल्कमैन का एम कैपिटल होगा। ये आपका टाइटल हो गया a dishonest milkman. Now you are going to speak this story in your own words. So you will start this story by saying like that, that once upon a time, O N C E, once upon a time, comma, there was, there was a milkman. अब देखो, आप एक बात नोटिस कर रहे हो, ये पूरी स्टोरी को मैं जो है कौन से टेंस कैसे यूज करके बोल रहा हूं, मैं इस स्टोरी को सिंपल पास्ट टेंस का यूज करके बोल रहा हूं भाई। ये यहां पर एक कॉमा लगा है ना, ये थोड़ा समझना इस चीज को। तो once upon a time there was a milkman, एक समय की बात है, एक दूध वाला था भाई, ये लिख दिया मैंने। अब यहां पर मैंने लिखा अ मिल्कमैन। अब इस मिल्कमैन का दोबारा जिक्र हो रहा है, तो पॉइंट टू बी नोटेड, अब आपको लिखना होगा the milkman. ये आप स्पीकिंग करते वक्त भी इस चीज का विशेष ध्यान रखें। Now I am speaking this story in my own words, और जब मैं अपने शब्दों में बोलूंगा तो मैं अपने रूल अप्लाई करूंगा। I am not going to speak, uh, in the in the way as, uh, as it is written in the book. I am going in my own way. मैं अपने तरीके से बोल रहा हूं, मतलब कि आप इस चीज को समझें कि आपको क्या करना है। सो, <clears throat> सबसे पहले देखो आप कि once upon a time there was a milkman and the milkman became very wealthy by cheating his customers, right? The milkman became very wealthy by cheating his customers. दूध वाला जो है अपने कस्टमर्स को चीट करके बहुत ज्यादा क्या बन गया, राइट, अमीर बन गया। Now the next line that you are going to say is that every day he used to cross a river. रोज वो एक नदी को पार किया करता था। When he used to cross the river, he mixed the river's water with the milk that he sold for a good profit. रोज जब वो नदी को पार करता था तो वो नदी का पानी मिक्स कर देता था दूध के साथ में, that is sold for a good profit, जिसे वो अच्छे लाभ पर बेचता था। And in this way he became very rich. One day he decided to celebrate the wedding of his son, and therefore he went to city to collect the remaining amount. He purchased, uh, he collected a large amount, and with the help of this amount, he purchased plenty of rich clothes and glittering gold ornaments. Now, in the evening, when he was returning, when he returned, he crossed the same river. But while crossing the river, his boat capsized and he lost all his costly purchases. Now on the bank of the river, the milkman started crying. At that time, he heard a voice that came from the river. Hey milkman, don't cry. Whatever you have lost, it was the illicit gains, it was the illicit earning, it was the illegal earning you earned through cheating your customers. So you should not cry. Everybody, you can listen this story again from the beginning as I have spoken. मैंने सारे sentences जो है maximum sentence I would say I have used in simple past tense. I have spoken all these sentences in simple past tense. So insist कि आप जो है सबसे पहले जो है किसी भी स्टोरी को बोलने जा रहे हो, so you should know what you are speaking actually. Story telling अगर आपको आ गई ना तो आप कोई भी पास्ट का कंटेंट, जो पास्ट की बात आप कहना चाहते हो, वो आपके लिए बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा। उस चीज को आप बहुत आसानी से बोल पाओगे, क्योंकि पास्ट टेंस ही दिक्कत देता है लर्निंग इंग्लिश में। भाई हम लोग सालों से स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, काफी सारे स्टूडेंट्स को हमने टीच किया है। स्टूडेंट्स के सामने सबसे बड़ी समस्या जो आती है वो आती है पास्ट टेंस को लेके। वो प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस में कॉन्फिडेंटली स्पीकिंग कर लेता है, उसको प्रेजेंट टेंस फ्यूचर टेंस की समझ अच्छी हो जाती है, but he is very much confused in past tense. So here story telling actually can help you to improve your condition in past tense, because in the storytelling what are you exactly doing? You are indirectly or directly using all the past tense. तो आपको पास्ट टेंस की जो समझ है ना वो आप लोगों की बहुत शानदार डेवलप होगी। और मैं इंसिस्ट करूंगा सारे स्टूडेंट्स को कि भाई आप लोग जो है मेहनत करो यार, मतलब कुल मिला के एक, एक जुनून लेकर आओ अपने अंदर लर्निंग का। मुझे नहीं पता आपके अंदर वो जुनून है नहीं है, but I have been the student of Hindi medium, I have already told you in my previous classes कि भाई मैं हिंदी मीडियम से पढ़ा हूं, मेरे अंदर बहुत जुनून था इंग्लिश सीखने का।
राइट? वो जुनून आपको अपने अंदर लाना होगा और जब तक वो जुनून नहीं आएगा ना, we are not going to improve ourself. ठीक है। अच्छा, कुछ लोग क्या होता है, बहुत शार्प लर्नर होते हैं, उनके अंदर भले ही जुनून नहीं होता फिर भी वो सीख जाता है। लेकिन कुछ लोग स्लो लर्नर होते हैं, कुछ लोग एवरेज होते हैं। भाई जो लोग एवरेज है, स्लो लर्नर है, भैया उनके लिए तो गॉड ने उनके साथ एक बहुत बड़ा इनजस्टिस किया कि उनको कोई चीज समझ में नहीं आती। उनके अंदर फिर एक ही चीज है जो गॉड के द्वारा बनाया रूल को भी तोड़ देगा, that is there जुनून, राइट। अरे गॉड ने कहा भाई इसका दिमाग तो इंग्लिश में मंदा है, इसको इंग्लिश में कुछ नहीं आएगा, ये तो डडक्कन का है। लेकिन आप चाहे तो आप अपने डेस्टिनी को अपनी मेहनत से बदल सकते हैं। Whether you are from Hindi medium, English medium और कोई से मीडियम से भी आप बिलोंग करते हो, आपकी मेहनत जो है ना भाई, वो आपको इंग्लिश स्पीकर बनाएगी। बात अच्छी लगी तो लाइक कर देना। चलिए अब बात काम की करते हैं, मैं ज्यादा भाषणबाजी नहीं करूंगा भाई, है ना, I am a teacher <laughs> but जरूरी है यार स्पीच और भाषण। अगर एक मेरी लाइन से अगर आपको थोड़ा सा भी मोटिवेशन मिला और आप एक सही रास्ते पर लग गए, आपने मेहनत करना स्टार्ट कर दिया, तो मैं अपना जीवन सफल समझूंगा भाई। And thank you so much for your support and love की इतने सारे लोगों का लव मिल रहा है और काफी अच्छा हमारा चैनल ग्रो कर रहा है। Thank you so much for this guys. Now देखिए, अभी हम लोग जिस चीज पर आप वर्क करने वाले हैं वो ये कि मैंने आपको अभी एक स्टोरी समझा दी, ऐसे ही आपको एक और स्टोरी मैं बताने वाला हूं और उस स्टोरी को फिर मैं और अपने शब्दों में बोल के सुनाऊंगा। In short what I am telling you कि ये सारी स्टोरीज में करीब आपको तीन चार स्टोरीज अभी टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगी, आप लोगों को आप देख लीजिएगा टेलीग्राम ग्रुप में। सो भाई टेलीग्राम ग्रुप में आप जो है, जो आप जुड़ गए हैं तो उसमें जो भी स्टडी मटेरियल आपको मिल रहा है, मैं चाहूंगा कि एक बार आप हमारा जो एक प्लेलिस्ट बनी हुई है उस प्लेलिस्ट को आप जरूर विजिट करें। उस प्लेलिस्ट के अंदर काफी सारा कंटेंट है, उसको आप एक बार विजिट करें और उसमें स्पेशली जो बुक का पीडीएफ है उसको कैसे स्टडी करना है उस पर बेस्ट कंटेंट देख ले तो आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी चीजों को लर्न करने में। चलिए भाई मैं आगे आपको लेकर चलता हूं सेकंड स्टोरी पर, बिना टाइम आपका लिए। तो ये रही आपकी फर्स्ट स्टोरी जो हम लोगों ने कंप्लीट कर ली थी। Now we are moving to the next one, Grey Goose and Gander. अब भाई ये स्टोरी जो है सेकंड वाली, ग्रे गूज एंड गैंडर, अच्छी स्टोरी है, बहुत प्यारी स्टोरी है, है ना। तो आप लोग जो है मैं इंसिस्ट करूंगा कि मैंने टेलीग्राम ग्रुप में इसको सेंड कर दिया है, आप एक बार इस स्टोरी को रीड कर लें। इसके बाद third story the camel and the jackal, ये भी आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, इसको भी एक बार आप रीड कर लें। फिर फोर्थ है the dog and the donkey, है ना, इसको भी एक बार रीड कर लें। चलो एक काम करते हैं, फोर्थ वाली स्टोरी को पढ़ लेते हैं, छोटी स्टोरी है थोड़ी सी, जल्दी हो जाए क्योंकि समय कम है हमारे पास। मैं मात्र 25 मिनट के लिए लाइव आया हूं और अगर कोई बड़ी स्टोरी मिल गई तो टाइम ज्यादा हो जाएगा। चलिए भाई देखिए, आज जो हम स्टोरी अभी पढ़ने वाले हैं वो टाइटल है स्टोरी का, I hope कि आप सबको विजिबल होगा। 480 पिक्सल में देखिए आप लोग, मैं इंसिस्ट करूंगा सारे स्टूडेंट्स को ताकि क्लियरिटी अच्छी दिखाई दे। The title of the story is the dog and the donkey.
The dog and the donkey, right? This is the story. So we are going to read from the beginning. There lived a dog and the donkey in a house of a rich man. You know, एक अमीर आदमी के घर में एक डॉग और एक डोंकी जो है वो रहते थे, है ना। The dog guarded his house. Guarded, guard की सेकंड फॉर्म है we to लगेगा भाई, ठीक है। Guarded his house and the donkey carried loads for him. Carry loads and guard, दो वर्ब आप लोगों को यहां पर मिली है। एक मिली है guard, G U A R D E D. Guard मतलब होता है रक्षा करना। आपने देखा होगा एक क्रीम भी आता है ईच गार्ड, है ना। गार्ड मतलब होता है सुरक्षा करना या सुरक्षा भी होता है, और ईच मतलब होता है खुजली जो होती है ना, उसको कहते हैं ईचिंग। हाँ, तो जो ईच गार्ड होता है वो खुजली से सुरक्षा करता है। ऐसे ही आप वर्ड को लर्न कर सकते हैं कि गार्ड सिक्योरिटी गार्ड होता है जो दरवाजे पे खड़ा होता है, है ना। तो जो डॉग था गार्डेड his house, वो घर की क्या करता था, रक्षा करता था। गार्ड की सेकंड फॉर्म है गार्डेड, ईडी लगा हुआ है। And the donkey carried loads for him, और डोंकी जो था वजन ढोने का, कैरी मतलब होता है ले जाना, लोड मतलब होता है वजन, वजन ले जाने का काम जो है वो करता था। It was a hot afternoon, एक हॉट आफ्टरनून थी। The dog was sleeping under the shady veranda, जो डॉग था वो शेडी वरांडा मतलब छायादार आंगन में सो रहा था। There was some noise outside, बाहर कुछ आवाजें आई। The dog just lifted up his head, dog ने अपना सिर उठाया and went back to sleep, और वापस सो गया। The donkey asked, गधे ने पूछा, why don't you bark, भौंकते क्यों नहीं भाई, ठीक है, why don't you bark, it could be thieves, वो चोर भी हो सकते हैं। The dog replied, mind your own business, mind your own business, the dog replied, अपने काम से काम रखो, अपने काम पर ध्यान दो, है ना। ऐसे ही देखो आप काफी सारे वर्ड ऐसे काफी सारे बना सकते हैं। जैसे आपको किसी बोलना अपनी जबान पर ध्यान दो, mind your tongue, mind your business, mind your language, you know, इस तरीके से बोला जाता है। मतलब इसका मतलब होता है ध्यान दो, है ना, mind your business, mind your own business मतलब अपने काम से काम रखो, अपने काम पर ध्यान दो। But the donkey would not listen, लेकिन गधे ने नहीं सुनी। He wanted to save his master from thieves, वो अपने, अ, मास्टर को, अपने मालिक को चोरों से बचाना चाहता था। He started to bray. Now let me tell you everyone, the word bray, ये गधे का चिल्लाना जो होता है उसको कहते हैं ब्रे, बी आर ए वाई, ठीक है। इंग्लिश में अलग-अलग वर्ड्स होते हैं, जैसे गधे के चिल्लाने को ब्रे कहते हैं, कुत्ते के चिल्लाने को बार्क कहते हैं, शेर के, अ, चिल्लाने को रोर कहते हैं, है ना, अ, जिकल के चिल्लाने को, अ, हॉल कहते हैं। तो अलग-अलग इंग्लिश में अलग-अलग एनिमल्स के लिए अलग-अलग जो साउंड वो प्रोड्यूस करते हैं उसके लिए अलग-अलग वर्ड यूज होता है। तो गधे के लिए जो वर्ड यूज होता है ब्रे होता है। So the he started to bray, वो क्या करने लगा, चिल्लाने लगा। The master who was sound asleep, master जो गहरी नींद में था, got wild with the donkey, वो डोंकी से पागल हो गया, एंड केम रनिंग आउट, और दौड़ते हुए बाहर आया, विद ए स्टिक, एक लकड़ी के साथ में, and gave a hard beating to the donkey, और उसने डोंकी को अच्छी वाली पिटाई दे दी। So moral of the story, it is always better to mind our own business. So moral of the story है, हमेशा अपने काम से काम रखना ज्यादा अच्छा होता है। दूसरों के काम पे टांग अड़ाओगे तो भाई पिटाई हो जाएगी, जैसे गधे की पिटाई हुई अभी, है ना। So it is always better to mind our own business. अब भाई हम इससे क्या सीखें, ठीक है, सीखने वाली बात देखते हैं कि क्या सीखें। तो सबसे पहले तो हम लोगों का टाइटल हम लोगों को पता होना चाहिए। टाइटल क्या था भाई? टाइटल था the dog and the donkey. ये भाई आपकी स्टोरी का टाइटल था। अब इस टाइटल को ध्यान में रखते हुए पूरी स्टोरी अगर हम बोलें तो आप लोग एक चीज कॉमन देंगे सबसे पहले कि आपने जो स्ट्रक्चर अप्लाई किया है, कौन सा स्ट्रक्चर अप्लाई किया है? Subject V two plus object. मतलब पूरी स्टोरी के अंदर आपको यही स्ट्रक्चर को ध्यान में रखकर पूरी स्टोरी को बोलना है। आप कहेंगे बिगनिंग से ही, once upon a time there was a rich man. Once upon a time, आप लिख देना अपने हिसाब से, there was a rich man, एक अमीर आदमी था। He had a donkey. आप अपने शब्दों में बोल रहे हैं इसलिए अपनी लाइन यूज कर रहे हैं। He had a donkey and a dog. उसके पास एक डोंकी था और एक डॉग था। You know the job of the donkey, donkey का जो जॉब था वो क्या था? Was to carry loads. ठीक है, the job of the donkey was to carry loads and the job of the dog was to, was to guard the house. दोनों के जॉब अलग-अलग जो है वो बता दिए आपको। One day what happened, the dog and the dog, uh, one day what happened, the master was sleeping and, uh, the dog was also sleeping under the shady veranda. There was some noise outside. Uh, so the dog, uh, so the donkey asked the dog, why don't you bark? It could be thieves, you should bark because you are guard, you are, uh, actually, uh, protecting this house, so it is your responsibility to bark. Now the dog said, dear donkey, mind your own business and let me sleep, don't disturb me. अब देखो आप अपने शब्दों में बोल रहे हो, मतलब आप अपने पैटर्न्स यूज कर सकते हैं, अपने द्वारा बनाए हुए, अ, स्ट्रक्चर यूज कर सकते हैं, अपने द्वारा बनाए हुए खुद के जो इमेजिन, अ, जो दिमाग में कंटेंट चल रहा है वो आप यूज कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं कि आपने बुक में जो लाइन पढ़ी वही आप यूज करें, आप कुछ भी अपने हिसाब से कर सकते हैं, but it should be right, it should be correct grammatically, this is very much important. Now अब आप इस बात को जब बोल रहे हैं तो आपने कहा कि भाई ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, इसके बाद में फिर आपने क्या कहा, इसके बाद में आगे आप उसको और स्टोरी को आगे लेकर जाओ कि, अ, the dog, you know, the dog again went back to sleep. Now the donkey wanted to save his master from the thieves, therefore he started braying. Now listening the sounds of braying, the master who was sound asleep, he got wild. He just came out from the house with his stick and started beating very badly to the donkey. The poor donkey was beaten very badly by the master because the donkey was not doing his job. In case, for example, I ask you a question, if the dog had barked, he would not have been bitten. Tell me why. अगर कुत्ते ने भौंका होता तो उसकी पिटाई नहीं होती, बताइए क्यों? If the dog had barked, he would not have been bitten because that was his job.
But the donkey was braying unnecessarily. The master thought कि मैंने इसको खाना पानी दाना सब दे दिया है, still he is braying, why unnecessary, क्यों चिल्ला रहा है? उसको थोड़ी सपना है कि भाई मेरा डोंकी मुझे बचाना चाहता है, जो चोरों से, इसलिए वो चिल्ला रहा है, उसने आवाजें सुनी, वो कुत्ते का जॉब कर रहा है। He didn't know these things, and that is why he was beaten very badly by the master. That is why, dear students, it is always better to mind our own business. चलिए, जिनको स्टोरी अच्छी लगी है फटाफट फटाफट जरा लाइक कर दो। लाइक कम आया है अभी, देख ज्यादा लोग रहे हैं, लाइक कम है। चलिए भाई, सो I hope कि आप लोगों को एक कंटेंट समझ में आ रहा होगा, आप लोगों के दिमाग में सारी चीजें जा रही होंगी कि किस पर बेस्ड स्टोरी है और स्टोरी किसके बारे में है। सारा कंटेंट I hope कि आपको क्लियर हो रहा होगा, राइट। अब स्टूडेंट आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो ना, सबसे पहला काम जो आपको करना है वो ये करना है कि जो भी स्टोरी आप रीड करें, जो भी स्टोरी आप पढ़े ना, उसको पढ़ने के बाद में उसमें जितने भी टफ वर्ड्स आ रहे हैं उनकी पहले तो एक लिस्ट बना लो। उसके अंदर देखो कौन से टेंसेस का ज्यादातर यूज हुआ है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जब आप उस चीज को अपने शब्दों में बोले, है ना, तो आप इस चीज का विशेष ध्यान दें कि आप जो है उसमें सही कंटेंट को सही तरीके से यूज करें। देखो होता क्या है कि इनिशियली आप जब स्टोरी को बोलेंगे ना तो आप गलती करेंगे, और गलती होती है यार, everybody makes mistake, let me tell you, everybody makes mistake. So यहां पर आपको गलती के बारे में नहीं सोचना कि यार मुझसे तो गलती हो रही है, मैं I can't do it. अगर आप ऐसे में अपना मोटिवेशन खो दोगे ना, अगर अपना कॉन्फिडेंस खो दोगे तो फिर मजा नहीं आएगा यार। पता है आपको वो चीज देखना है कि आप एटलीस्ट थोड़ा तो बोल पा रहे हो, पहले तो कुछ भी नहीं आता था, आज एटलीस्ट दो लाइन तो बोल पा रहे हो। मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है जब स्टूडेंट कमेंट करके लिखते हैं कि सर आपकी वीडियोस मैंने इतना सीखा। देखो सीखने की तो बहुत कोई सीमा ही नहीं है, लेकिन ये देखिए आप कि आपने पहले कितना आता था और आज कितना आपको आता है, बस ये चीज आपको सेटिस्फाई करेगी। नहीं तो फिर आप हमेशा ही रोते रहोगे मुझे ये नहीं आता, मुझे ये नहीं आता, उसको तो ये आ जाता है। ऐसा नहीं है। आप अपने हिसाब से अपने आप को ट्रीट करें कि आपको कितना आ गया है, आपने कितना सीख लिया, आपने अपने आप को कितना इंप्रूव कर लिया है। चलिए स्टूडेंट, संडे स्पेशल क्लास में आज के सेशन को हम यही जो है बंद करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज 30 मिनट्स के सेशन में आपकी थोड़ी सी भी मदद कर पाया हूंगा। अगर कर पाए हो तो फटाफट फटाफट लाइक कर दो और इस वीडियो को अपने स्टेटस पे रख लो ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स इस सेशन को देख पाए, ज्यादा से ज्यादा सेशन का फायदा ले पाए। चलिए अब मैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स जो है वो देख लेता हूं, आप लोग क्या प्यारे प्यारे कमेंट्स कर रहे हो। परिंदों को मिलेगी, अ, परिंदों को मिलेगी मंजिल एक दिन, ये फैले हुए उनके, अ, पर बोलते हैं, वही लोग रहते हैं खामोश अक्सर जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं। सल्यूट डियर, बहुत शानदार बोला है दिलखुश शुक्ला जी ने। Thank you Dilkhush Shukla ji, आपने बहुत अच्छी शानदार लाइन बोली है, thank you so much.
Kaur, Narjia, Sandeep Goswami, Mohammad Sohail from Pakistan, thank you so much dear for your love and support. Badal Sohani, big fan sir, thank you, thank you so much dear. Aman Yadav, thank you so much dear, thank you, thank you. चलिए न्यू बैच स्टार्ट करने का तो भाई देखते हैं, बिल्कुल आप लोगों के लिए मैं आ रहा हूं थर्सडे को, गुरुवार को अगेन लाइव आऊंगा मैं, और एक बहुत ही प्यारा आप लोगों के लिए एक सरप्राइज लेकर आ रहा हूं मैं, वो गुरुवार को बताऊंगा मैं, ठीक है। यूट्यूब वाले जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं उन सभी के लिए रहेगा वो, काफी कुछ सीखने को मिलेगा आपको भाई। Thank you so much, thank you, thank you, thank you so much. चलिए आज के सेशन को यहीं आउट करते हैं। जिन लोगों ने लाइक नहीं किया ना, सच्ची बता रहा हूं इंग्लिश नहीं सीख पाएंगे। फटाफट फटाफट लाइक करो, जल्दी करो। <laughs> चलिए thank you so much guys. ऐसा कोई वो नहीं कि मतलब करना ही लाइक, मैंने ऐसा ही बोला है, माइंड मत करना तो पता लगा वो सर कैसा बोल रहे हैं, हम इंग्लिश नहीं सीख पाएंगे, लाइक नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। चलिए भाई thank you so much, good night, good night to all.